आज हम लोग करेंगे TorGuard VPN का रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड बात करता रहता हूँ। VPN एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में मैंने काफ़ी बात करी है, बहुत सारे VPNs को मैंने टेस्ट किया है, लॉन्ग टर्म टेस्टिंग भी करी है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं TorGuard VPN के बारे में। इसको फाउंड किया गया था 2012 में एंड ये और टॉर ब्राउज़र जो है दोनों अलग अलग हैं। दोनों को बहुत सारे लोग रिलेट कर लेते हैं, लेकिन ये दोनों अलग अलग हैं। टॉर दोनों में नाम सेम है, बस दैट्स इट, दोनों का पर्पस अलग है। यहाँ पे जो TorGuard में जो टॉर का फुल फॉर्म है वो है टॉरेंट, टॉरेंट गार्ड के नाम से इसको बनाया गया है। तो टॉर ब्राउज़र और टॉर प्रोजेक्ट दोनों डिफरेंट है, दोनों के पीछे जो टीम है वो भी डिफरेंट है। अगर आपको टॉर ब्राउज़र के बारे में नहीं पता है तो मैं उसके बारे में पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। सर्वर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 3000 प्लस सर्वर्स मिल जाते हैं 50 कंट्रीज़ में। इंडिया के सर्वर की बात करें तो यहाँ पर आपको एक सर्वर इंडिया में मिल जाता है जिस पे वायर गार्ड प्रोटोकॉल भी है और ये वाला सर्वर torrenting भी सपोर्ट करता है। स्पीड की बात करूँ तो जो मेरे इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड है वो है 220 Mbps download और 220 Mbps upload की। इंडिया में जो मुझे स्पीड्स मिली वो काफ़ी अच्छी मिली। इवन I was surprise कि मुझे यहाँ पर इतनी अच्छी स्पीड्स देखने को मिल रही है। 200 यहाँ पर टच हो रहा था तो सिर्फ 10% का लगभग मुझे यहाँ पर ड्रॉप देखने को मिल रहा था। इंडिया की स्पीड देखने के बाद मुझे नहीं पता था कि यूएस जाते आते यहाँ पर 50% तक का ड्रॉप आ जाएगा। तो स्पीड्स इंडिया में काफ़ी अच्छी है, यूएस में जाते आते ये स्लो हो जाता है। वायर गार्ड प्रोटोकॉल है यहाँ पर। सिक्योरिटी की बात करें तो A S two fifty six bit का यहाँ पे आपको इंडस्ट्री स्टैंडर्ड मिल जाता है। सिक्योरिटी प्रोटोकॉल की बात करूँ तो ओपन VPN है, ओपन कनेक्ट है, वायर गार्ड है। स्टेल्थ मोड भी मिल जाता है यहाँ पर आपको, ताकि आप लोग जो सेंसरशिप वाली कंट्रीज है उसको यहाँ पर अनलॉक कर दो। और आई की वी टू का सपोर्ट आपको नहीं दिखेगा, हालांकि एडवांस यूज़र जो हैं वो यहाँ पर इसको मैनुअली सेटअप कर सकते हैं। आपको इनके ऐप्स में आई की वी टू का सपोर्ट मिल जाएगा, जो विंडोज़ और मैक है वहाँ पर नहीं मिलेगा। ऑडिट्स की बात करूँ तो ये लोग कहते हैं कि नो लॉग है, लेकिन आज तक यहाँ पर कोई भी ऑडिट नहीं करे गए हैं। टू एफ ए यहाँ पर अवेलेबल है। किल स्विच यहाँ पर है जिसको ये लोग बोलते हैं ऐप किल। डीएनएस लीक की बात करूँ तो आईपी लीक यहाँ पर नहीं हो रही थी। So security wise it is decent. Streaming की बात करूँ तो स्ट्रीमिंग के लिए यहाँ पर आपको अलग से इनका आईपी एड्रेस परचेस करना पड़ेगा और वो सिर्फ यूएस यूके जैसी कंट्रीज के लिए वर्क करेगा। हॉटस्टार इंडिया के लिए भी वो वर्क नहीं करेगा। स्ट्रीमिंग के लिए it is not the best one out there. P to P की बात करूँ तो torrenting यहाँ पे हर सर्वर के ऊपर अलाउड है। In fact torrenting is something जो ये लोग ओपनली प्रमोट करते हैं और इसी की वजह से इनको यहाँ पर पेपाल ने एक बार इनके अकाउंट को भी फ्रीज कर दिया था। देन काफ़ी टाइम बाद इनके अकाउंट से वो पेमेंट रिलीज़ करी गई थी।
और यहाँ पर आप लोगों को सॉक्स फाइव प्रॉक्सी भी मिल जाती है, मतलब उस प्रॉक्सी का यूज़ करके आप लोग वो डायरेक्टली इनपुट कर सकते हो अपने क्लाइंट में, जैसे कि बिट टॉरेंट हो गया, यू टॉरेंट हो गया, वो वहाँ पर आप लोग इसको डाल सकते हो। तो बहुत सारे लोगों ने इसको अभी तक यहाँ पे torrenting के लिए यूज़ किया है और बहुत सारे लोगों को यहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छी मिली है और मेजर कोई प्रॉब्लम्स भी नहीं हुई है। लोकेशन की बात करूँ तो ये यूएस में आता है जो कि फोर्टीन आइज के अंदर है, मतलब यहाँ पर गवर्नमेंट फोर्स कर सकती है इन कंपनीज को डेटा शेयर करने के लिए। privacy policy की बात करूँ तो privacy policy is decent. जो मुझे एक यहाँ पर प्रॉब्लम हुई है, एक तो यहाँ पे लोग एनालिटिक्स डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, इसको यहाँ पर आप, आप लोग ऑप्ट आउट कर सकते हो, सो दैट्स गुड. फिर यहाँ पर अपाचे वेब सर्वर लॉग्स है। अब ये अपाचे वेब सर्वर लॉग्स क्या है ये एग्जैक्टली यहाँ पर पता नहीं है हमें। एंड यहाँ पर ये लोग बोल रहे हैं Apache web server logs are regularly purged, लेकिन रेगुलरली कब होता है, एक दिन में, एक हफ्ते में, एक साल में, रेगुलरली का क्या मतलब है यहाँ पर, वो चीज़ें हमें नहीं बताई गई है। जो मुझे ऐसा लगता है कि अपाचे वेब सर्वर लॉग्स यहाँ पर इसलिए रखे जा रहे होंगे ताकि सर्वर मेंटेनेंस किया जा सके, ट्रबल शूटिंग करी जा सके। लेकिन अगर यहाँ पर ये लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर बता देते कि क्यों ये वाले लॉग्स रखे जा रहे हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता। जैसे बाकी VPN से सर्फशार्क, नॉर्ड, एक्सप्रेस, वो उनकी privacy policy ज़्यादा क्लीन है, वो इस तरीके के लॉग्स नहीं रखते हैं। स्प्लिट टनल की बात करूँ, मतलब कुछ ऐप्स को आप लोग वाइट लिस्ट कर सकते हो जिनको VPN के थ्रू पास नहीं होना पड़ेगा, जैसे आपके बैंकिंग ऐप्स हो गए, जोमेटो, उबर हो गया, तो यहाँ पे स्प्लिट टनल का फंक्शन सिर्फ आपको एंड्रॉयड ऐप के ऊपर मिलेगा, बाकी किसी भी ऐप के ऊपर नहीं है। डिवाइसेस की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग इसको एक साथ मैक्सिमम एट डिवाइसेस के अंदर यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर आपको विंडोज़, मैक ओ एस, लिनक्स के यहाँ पे आपको काफ़ी सारे वर्जन देखने को मिल जाते हैं। यूजुअली VPN कंपनीज अपने लिनक्स के ऐप नहीं बता, बनाती है, यूजुअली यहाँ पे लिनक्स वाले कमांड लाइन से ऑपरेट करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी सारे इसके वर्जन देखने को मिल जाते हैं और ब्राउज़र एक्सटेंशन के साथ साथ आपको ऐप स्टोर पर भी ये मिल जाएंगे। हिस्ट्री की बात करूँ तो यहाँ पर 2018 में एक डेटा ब्रीच हुआ था, इनके एक सर्वर को यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया गया था। नॉर्ड VPN और TorGuard यहाँ पर दोनों के सर्वर पे डेटा ब्रीच हुआ था। जब यहाँ पर दोनों कंपनी को इसके बारे में पता चला तो TorGuard ने यहाँ पर पहले डिस्क्लोज कर दिया था, नॉर्ड VPN ने थोड़ा टाइम बाद यहाँ पे डिस्क्लोज किया था। उनका ये कहना था कि उनको यहाँ पे टाइम चाहिए सर्वर्स को पैच करने के लिए ताकि ऐसी चीज़ वापस फ्यूचर में नहीं हो। एंड TorGuard का ये भी कहना है कि सिक्योरिटी अथॉरिटी की सी ए कीज़ जो होती है उसको वो सेपरेटली रखते हैं, तो वो भले ही वो सर्वर यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ हो गया था लेकिन उससे किसी भी यहाँ पर यूज़र को प्रॉब्लम नहीं गई या फिर किसी भी यूज़र की प्राइवेसी यहाँ पर अफेक्ट नहीं हुई है। सो ये एक अच्छी बात है कि वो पहले से ही इस सिनेरियो के लिए प्रिपेयर्ड थे। अब आपको ट्रस्ट करना है कि नहीं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। What I personally think is कि ब्रीचेस तो होते हैं लेकिन किस तरीके से यहाँ पर कंपनी उसको टैकल करती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नॉर्ड VPN तो अपने लिए एक पूरी रोड मैप ले आए थे कि वो क्या-क्या चीज़ें इंट्रोड्यूस करेंगे आने वाले टाइम पर। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर दोनों कंपनीज ने अपने लेसन सीख लिए हैं और इम्प्रूवमेंट भी कर लिया है। User interface की बात करूँ तो जैसे ही आप लोग ओपन करोगे इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखेगा। It is decent, लेकिन जैसे ही आप लोग इसकी सेटिंग्स में जाते हो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है। यहाँ पे काफ़ी सारी आपको चीज़ें देखने को मिल जाती है जो कि एडवांस यूज़र के लिए तो अच्छा है, लेकिन अगर आप लोग बिगनर हो तो फिर यहाँ पर आपको काफ़ी कंफ्यूजन हो सकता है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है कि नेटवर्क क्या है, प्रॉक्सी क्या है। तो कनेक्ट करने के लिए हम लोग यहाँ पे सिंपली कनेक्ट पे क्लिक कर देंगे एंड आपका यहाँ पर वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा। शो डिटेल्स, ठीक है, वायर गार्ड प्रोटोकॉल का भी मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, डिस्कनेक्ट कर देता हूँ उसको। यहाँ से सर्वर चेंज करना है तो सर्वर यहाँ से चेंज होगा। कभी कभार ये ऐप लैग करता है जैसे कि आप लोग देख रहे हो, और सर्वर्स के लिए यहाँ से हम लोग यहाँ पे सर्वर को चेंज कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में मुझे यहाँ पर वीपीएन रन करने में बहुत सारे इश्यूज़ फेस करने को मिले। बहुत सारे यहाँ पर और भी यूज़र्स हैं जिनको स्टार्टिंग में इश्यूज़ फेस करने को मिलते हैं। जैसे पहले यहाँ पर फायरवॉल एक्टिवेटेड थी तो इसकी वजह से वाला वीपीएन नहीं चल रहा था, फिर कभी इनका वायर गार्ड प्रोटोकॉल काम नहीं कर रहा था, एसएसएल हैंडशेक फेलियर बहुत बार आ रहा था इंडिया के सर्वर्स के ऊपर, और एंड्रॉयड ऐप से मैं कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा था तो भी इनका वायर गार्ड प्रोटोकॉल अच्छे से काम नहीं कर रहा था। तो इतने सारे एरर्स मुझे पहली बार किसी वीपीएन में यहाँ पर देखने को मिले हैं। हालांकि वो सब धीरे-धीरे यहाँ पर रेक्टिफाई हो जाते हैं अगर आप लोग यहाँ पे प्रॉपर टाइम देके उसको ट्रबल शूट करो तो। और इनका एक फोरम भी है जो कि इन्हीं के एरर्स से भरा रहता है, बहुत सारे यूज़र्स को यहाँ पर एरर्स फेस करने को मिलते रहते हैं। अब अगर यहाँ पर मैं इसके कुछ एडिशनल फीचर्स की बात करूँ तो एडिशनल फीचर्स तो यहाँ पर बहुत सारे हैं, तो जो इसमें से मेन है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। प्रॉक्सी में आपको यहाँ पे सॉक्स फाइव की प्रॉक्सी मिल जाती है, और स्क्रिप्ट्स यहाँ पर एक फंक्शन है एडवांस यूज़र्स के लिए। मान लो मुझे एक ऐप को ऑटोमेटिकली यहाँ पे बंद करना है जैसे ही यहाँ पर मेरा वीपीएन कनेक्शन क्लोज होता है, तो मैं यहाँ पर इसकी स्क्रिप्ट डाल सकता हूँ कि जैसे ही यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो मेरा यहाँ पर स्क्रिप्ट रन कर जाए और वो वाले मेरे ऐप्स यहाँ पर क्लोज हो जाए। यहाँ जैसे ही मेरा यहाँ पे वीपीएन कनेक्ट हो जाए और मेरे ऐप्स यहाँ पर ऑटोमेटिकली ओपन हो जाए। इसके लिए यहाँ पर इन्होंने एक ब्लॉग पोस्ट भी लिखी है कि बताया है कि एग्जैक्टली यहाँ पे स्क्रिप्ट्स को आपको कैसे सेटअप करना है। तो अगर आप लोग एडवांस यूज़र हो, प्रोग्रामर वगैरह हो, तो फिर आप लोग इसका यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। देन यहाँ पर हम लोग आते हैं नेटवर्क में। डीएनएस के यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आपको ऐड ब्लॉक करना है तो ऐड ब्लॉकिंग डीएनएस भी यहाँ पर अवेलेबल है, और गूगल का है, क्लाउडफ्लेयर का है। तो कभी-कभार क्या होता है डीएनएस ही ब्लॉक हो जाता है, तो अगर सेंसरशिप वाली कंट्रीज़ में जा रहे हो आप लोग तो इन सारे यहाँ पर डीएनएस का आपको फ़ायदा मिल सकता है। ऐप के लिए जो कि ऑटो के लिए कि जैसे यहाँ पर वीपीएन डिस्कनेक्ट हो ये सारे ऐप्स को ऑटोमेटिकली किल कर दिया जाए। कस्टमर सपोर्ट की बात करूँ तो इनकी वेबसाइट पे मेंशन्ड है कि 24/7 सपोर्ट है, लेकिन लाइव चैट सपोर्ट मुझे यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। आप लोग यहाँ पे टिकट्स को क्रिएट कर सकते हो जिस जो कि टाइम लेते हैं अराउंड पाँच मिनट से लेके एक दिन तक यहाँ पर रिप्लाई आने में टाइम लग जाता है। नॉलेज बेस और फोरम है, अगर आप लोग चाहो तो उसका फ़ायदा उठा सकते हो। अब इससे पहले मैं यहाँ पे प्राइसिंग की बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि TorGuard ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको बेटर डिस्काउंट्स ही मिलेंगे। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। अब बात करते हैं हम लोग इसकी प्राइसिंग के बारे में। सबसे पहले मैं अपने नीचे दिए गए लिंक पे जहाँ पर चले जाता हूँ, प्राइसिंग पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन है, इनके बहुत सारे यहाँ पर प्लान्स आते हैं, अनोनिमस VPN, business VPN, streaming के लिए एक अलग वीपीएन आता है इन लोगों का। तो बहुत सारे यहाँ पर इन्होंने प्लान्स देके रखे हैं, बहुत सारा यहाँ पे कंफ्यूजन करके रखा है। मैं जो बेस्ट प्लान है वो मैं आपको बताता हूँ और डिस्काउंट Coupon code भी मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर हमें मैं आ गया अनोनिमस।
VPN के ऊपर और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, VPN, VPN Pro, VPN Pro three year. तो जो बेस्ट है वो है अनोनिमस VPN, ये हमें यहाँ पर बेस्ट मिलेगा। इसमें आपको यहाँ पर एक डेडिकेटेड आईपी भी मिलती है, तो अगर आपको डेडिकेटेड आईपी चाहिए तो फिर आप लोग ये वाला प्लान ले लो, नहीं चाहिए तो ये वाला यहाँ पे बेस्ट प्लान रहेगा। बिलिंग साइकिल की बात करूँ तो आपको मंथली से लेके यहाँ पे तीन साल के लिए मिल जाएगा। तो जो यहाँ पे बेस्ट प्लान मुझे लगा है वो है एनुअली, या फिर दो साल के लिए, या फिर तीन साल के लिए। तो एनुअली पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो अभी यहाँ पर ये सिक्सटी डॉलर की इसकी प्राइस आ गई है। और इस पे मेरे पास यहाँ पर आपके लिए स्पेशल डिस्काउंट Coupon code भी है, आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक पे जाओ, इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लो, फिर जो जितने भी महीने का आपको प्लान चाहिए उसको सिलेक्ट कर लो और यहाँ पर Coupon code एंटर करो KRIPESH, तो फिर यहाँ पर आपको 50% तक का ऑफ मिल जाएगा। तो जो इसकी प्राइस हो जाएगी वो हो जाएगी डॉलर थर्टी के लिए। और यहीं पर ही अगर आपको स्ट्रीमिंग भी करनी है, हालांकि मैं इसको स्ट्रीमिंग के लिए ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन अगर आपको करनी है तो फिर यहाँ पर आप लोग स्ट्रीमिंग बंडल पे जाए। स्ट्रीमिंग बंडल पे आपको अनोनिमस VPN ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। क्लिक सिलेक्ट कर लें इसको, एनुअली मैं इसको यहाँ पर भी सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये वाला जो अनोनिमस VPN है मैं यहाँ पर इसको हटा देता हूँ क्योंकि स्ट्रीमिंग बंडल में वो ऑटोमेटिकली इंक्लूडेड है। स्ट्रीमिंग बंडल के लिए अगर आप लोग यहाँ पे Coupon code डालेंगे KRIPESHSTREAM तो फिर आपको यहाँ पे 50% डिस्काउंट स्ट्रीमिंग बंडल के ऊपर भी मिल जाएगा। पेमेंट ऑप्शंस की बात करूँ तो credit card, debit card, crypto currencies है, अमेजॉन पे के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो, पेपाल भी है और इनका खुद का गिफ्ट कार्ड भी है यहाँ पर। रिफंड पॉलिसी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको सिर्फ सेवन डे की रिफंड पॉलिसी मिलती है। यूजुअली जो बाकी VPN है वो यहाँ पर थर्टी डेज तक के आपको रिफंड टाइम देते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ सेवन डेज ही मिलता है। नाउ इससे पहले मैं इसके प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करूँ, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा। इसके अगर मैं कुछ प्रोज की बात करूँ तो यहाँ पर आपको स्पीड्स काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, वायर गार्ड प्रोटोकॉल है, टॉरेंट की स्पीड्स भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, नो लॉग है, अफोर्डेबल प्राइसिंग है इसकी। अगर आप लोग मेरे Coupon code के थ्रू परचेज करोगे तो आपको यहाँ पे प्राइसिंग भी इसकी अफोर्डेबल लगेगी। चाइना में भी काम करता है और इसमें यहाँ पर कस्टमाइजेशन के भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। अब अगर यहाँ पर मैं इसकी कुछ कॉन्स की बात करूँ तो जो इनका ऐप है वो काफ़ी कंफ्यूजिंग है, इतने सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस हैं लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड ही बन जाता है। जो इन लोगों के प्लान्स है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। स्प्लिट टनल सिर्फ आपको एंड्रॉयड में ही देखने को मिलता है, यूएस बेस्ड है, लाइव चैट सपोर्ट नहीं है, स्ट्रीमिंग के लिए it is not the best and TorGuard को यहाँ पर यूज़ करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो सकता है बिगिनर्स के लिए। सो, क्या ये आपको लेना चाहिए? अगर आपको ये थर्टी डॉलर्स पे मिल रहा है मेरे लिंक और मेरे Coupon code के थ्रू, तो मेरे हिसाब से torrenting के लिए या फिर ब्राउजिंग के लिए it is a decent VPN, लेकिन इसको यूज़ करना इतना ईजी नहीं है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, लाइव चैट सपोर्ट नहीं है, नो लॉग पॉलिसी है लेकिन उसको ऑडिट नहीं किया गया है अभी तक, और यूएस बेस्ड भी है ये। सो, इसको लेना है कि नहीं ये यहाँ पर आपको डिसाइड करना पड़ेगा। जो भी मैंने इसके कॉन्स बताए, अगर आपको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फिर आप लोग इस VPN को यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आपको उस कॉन से प्रॉब्लम है तो फिर यहाँ पर हमारे पास दूसरे भी अच्छे VPNs हैं, चाहे वो एक्सप्रेस हो जाए, नॉर्ड हो जाए, सर्फशार्क हो जाए, आप लोग उनकी तरफ भी यहाँ पर देख सकते हो। तो do let me know आपकी क्या ओपिनियंस है, आपको क्या लगता है TorGuard के बारे में, क्या आप लोग इसको यूज़ करोगे, क्या नहीं करोगे और क्यों करोगे।
So do let me know that in the comment section below. And that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं मुझे सपोर्ट करने के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.